अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। इस वीडियो में हम kurti की कटिंग करेंगे और ये जो kurti की कटिंग है ये हम बिगिनर्स के लिए सिखा रही हूँ। इसको मैंने फोर फोल्ड में कपड़े को रख लिया है। ये फोल्डेड साइड है और ये हमारी खुली साइड है। अब यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर कपड़ा एक्स्ट्रा है, तो मैंने सबसे पहले सीधी लाइन खींच ली है यहाँ पे तकरीबन एक इंच रखते हुए। अब सबसे पहले हम आर्म होल का जो हमारा आर्म होल जितना होगा हमने वो रखनी है। लेंथ वाइज मैं पहले निशान लगाऊंगी, उसके बाद उससे नीचे सात इंच हम चौदह इंच पे अपनी वेस्ट रखेंगे और ट्वेंटी वन इंच पे हम रखेंगे अपनी हिप। अगर आपको ये इस तरह से समझ ना आए तो आप एक और तरीका कर सकते हैं। आर्म होल का नाप आप kameez से ले सकते हैं और जो वेस्ट है उसका मैं आपको बताती हूँ, जहाँ पे आपकी कोनी होती है, अगर आप सीधे खड़े हों और आपकी जहाँ पे कोनी आएगी वो आपकी वेस्ट बनती है और जहाँ पे आपकी रिस्ट कलाई उसको हम हिप कंसिडर करेंगे। तो इस तरह से हम पहले लंबाई में निशानात लगा लेंगे सेवन पे, फोर्टीन पे और ट्वेंटी वन पे। ये आप अपने नाप के मुताबिक लगाएंगे, मैं मीडियम के हिसाब से बता रही हूँ। ये लंबाई में हमारे निशानात लग चुके हैं। अब हम इनको लाइंस को स्ट्रेट कर लेंगे और उसके बाद मैं आपको राउंड जो हमारा नाप होगा उसका चौथाई हिस्सा लेके इस पे मार्किंग करके दिखाऊंगी। ये हमने लाइंस लगा ली हैं, ये हमने पहले लगाई हुई थी। चेस्ट की लाइन लगा ली है, वेस्ट की और हिप की। अब सबसे पहले हम लेंगे शोल्डर। मुझे यहाँ पे सेवन इंचेस चाहिए तो मैंने यहाँ पे सेवन पे निशान लगा लिया है। चेस्ट मुझे चाहिए नाइन पॉइंट फाइव, यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव पे मार्क करेंगे और साथ ही हम दो इंच एक्स्ट्रा रख देंगे सिलाई के लिए, इलेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा। उसके बाद नीचे हमें चाहिए एट पॉइंट फाइव, यानी हमारी जो वेस्ट है वो हमें एट पॉइंट फाइव चाहिए। इसी में हम दो इंच ऐड कर लेंगे तो ये टेन पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब आ जाते हैं हिप पे। हिप हमें चाहिए टेन इंचेस, इसमें भी टू ऐड कर लेते हैं तो ये ट्वेल्व इंचेस हो जाएगा। ये हो गई हमारी मार्किंग्स। अब हम नीचे आ जाते हैं अपने दामन की तरफ। दामन में हमें चाहिए इलेवन इंचेस रेडी।
यहाँ पे इलेवन पे हम रेडी का निशान लगा लेते हैं और उसके बाद जो टू इंचेस है वो हम इसमें एक्स्ट्रा रख लेते हैं सिलाई के लिए। अब हमने इन तमाम निशानों को मिला लेना है। सबसे पहले यहाँ पे भी हमने सेवन का निशान लगाना है। शोल्डर और इस निशान को आपस में मिला देंगे, सीधी लाइन बना लेंगे। इसको हम सीधा कर लेंगे, स्केल की मदद से कर लें या हाथ से, अगर आपको लगता है आप कर सकते हैं तो कर लें। उसके बाद हमने यहाँ पे आर्म होल की गोलाई कर देनी है। यहाँ तकरीबन इसके हाफ से लिया जाता है। इस तरह गोलाई हमने कर ली है। अब ये जो निशान है जो हमने दो दो लगाए थे, इनको हमने आपस में मिला देना है। जैसे एक ये निशान हो गया, इसको हमने नीचे सीधा वेस्ट वाले निशान के साथ मिला देना है, चेस्ट, वेस्ट और हिप। इसी तरह ये हमारा सिलाई का था और ये हमारा कटिंग का निशान होगा। आप स्केल की मदद से भी मिला सकते हैं। इसके बाद जो नीचे हमने दामन की तरफ दो निशान लगाए थे उनको भी सीधा हम इसी तरह से मिला देंगे। इसको मैं स्केल से मिलाती हूँ ताकि इसमें झोल ना आए। इस तरह से हमारे तमाम निशानात लग जाते हैं। दोबारा मैं आपको बता देती हूँ, शोल्डर यानी तीरा, चेस्ट, वेस्ट, हिप और नीचे दामन, इनको मिला लेते हैं और फिर हम कटिंग कर लेंगे। कमीज़ की कटिंग हमारी हो चुकी है। यहाँ पे मैंने शोल्डर का भी आधा इंच रख के मार्क कर लिया था और इसकी शेप दे दी थी। इस तरह से हमने कट कर लिया है। और बाजू का भी मैं आपको बता देती हूँ, बाजू को हमने इस तरह से फोर फोल्ड रखा था। यहाँ पे जो इसके ये बना हुआ है ये हमने सेट करके रखा था और जो ओपन साइड थी वहाँ से हमने आधा इंच निशान लगा राउंड कर लिया था। इस तरह से हमारी कमीज़ और बाजू की कटिंग हो चुकी है, आप देख सकते हैं। नए सीखने वाले भी इस तरीके से बहुत आसानी से कमीज़ की कटिंग कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ बने बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।